2023 हो गया है स्टार्ट और क्या नया आने वाला है Apple की तरफ से इस साल के अंदर, ये सारी चीजों की बात आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं। और एक अच्छी न्यूज हो सकती है उन लोगों के लिए जो लोग पैसा बचाने का सोच रहे थे, क्योंकि इस बार कुछ भी बहुत ही ज्यादा बड़ा नहीं आने वाला है प्रीवियस ईयर्स की तरह। इस साल में ज्यादातर जो हम प्रोडक्ट्स देखेंगे वहां पे स्पेक बम्प्स होंगे, हार्डवेयर चेंज इतने ज्यादा नहीं होंगे। सबसे पहले सबसे बड़े प्रोडक्ट की बात कर लेते हैं जो रहता है अपना आईफोन। तो यहाँ पे चार नए आईफोन्स होने वाले हैं, iPhone 15, iPhone 15 plus, 15 pro and 15 ultra. ये चार फोन इस साल आने वाले हैं। सितंबर के थर्ड वीक में जो फोन्स हैं रिलीज हो जाएंगे। इनके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो बनाई है जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जो कि तीन दिन पहले ही रिलीज हुई है। तो सारी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है। बट अगर शॉर्ट में मैं आपको बताऊं तो iPhone 15 एंड 15 प्लस जो होगा इनका प्राइस सेम रहने वाला है अस्सी हजार और नब्बे हजार। और 15 एंड 15 प्लस में अब हमें डायनामिक आइलैंड जो है वो देखने को मिल जाएगा। तो चारों आईफोन्स में डायनामिक आइलैंड मिलेगा। और इसके साथ ही जो प्रो सीरीज के अंदर 48 मेगापिक्सल वाला कैमरा सेंसर हमें मिलता है वाइड एंगल लेंस के अंदर, वो अब जा रहा है रेगुलर iPhone 15 सीरीज के अंदर। तो यहाँ पे 48 मेगापिक्सल का लेंस चारों ही मॉडल्स के अंदर हमें देखने को मिल जाएगा। उसके साथ ही ए सिक्सटीन बायोनिक प्रोसेसर मिल जाएगा, नया डिजाइन देखने को मिलेगा iPhone 15 एंड 15 प्लस का, राउंडेड एजेस वाला आईफोन 5C की तरह, अल्यूमिनियम वाली ही बॉडी रहने वाली है। और उसके साथ ही एक बहुत ही बड़ा चेंज जो कि होता है यूएसबी सी, तो यूएसबी सी पोर्ट जो है हमें मिलने वाला है iPhone 15 एंड 15 प्लस के अंदर। अब आ जाते हैं प्रो सीरीज के अंदर। तो प्रो सीरीज के दो फोन होंगे, iPhone 15 pro और जो iPhone 15 pro max होगा उसका नाम बदल के Apple करने वाला है अल्ट्रा। और इन दोनों फोन्स में जो नए फीचर्स होने वाले हैं वो है ए सेवनटीन बायोनिक प्रोसेसर, जो कि 3 नैनोमीटर वाला प्रोसेसर होने वाला है। बहुत ही ज्यादा पावर एफिशिएंट होने वाला है ये प्रोसेसर और 35% इंप्रूवमेंट हमें देखने को मिल जाएगी अगर हम एफिशिएंसी की बात करें। सिंपल भाषा में अगर बात करें तो बैटरी लाइफ जो है वो ज्यादा बढ़िया हमें मिलने वाली है नए आईफोन्स के अंदर। और इसके साथ ही 6 से बढ़कर आठ जीबी रैम हमें मिलने वाली है और बैक में हमें मिलने वाला है पेरिस्कोप जूम लेंस। तो अब हम ऑप्टिकल जूम जो है वो ज्यादा कर पाएंगे सैमसंग और गूगल पिक्सल की तरह से। अभी तक जहां पे आईफोन लैक कर रहा था वो था एक जूम लेंस वाला कैमरा, तो अब जो पेरिस्कोप जूम वाला लेंस है वो हमें मिलने वाला है अपने iPhone 15 pro सीरीज के अंदर। और यहाँ पे जो बॉडी रहने वाली है, अभी तक हमें स्टेनलेस स्टील वाले फ्रेम मिलते हैं, अब हमें टाइटेनियम का फ्रेम मिलेगा नए iPhone 15 pro सीरीज के अंदर। और उसके साथ ही जो फिजिकल बटन्स है वॉल्यूम एंड पावर वाले, ये भी जाने वाले हैं, इनकी जगह आने वाले हैं solid state power and volume button. जैसे हमने आईफोन 7, आईफोन 8 में देखा है कि रियल बटन नहीं है जो होम बटन है, वैसा सही कुछ यहाँ पे रहने वाला है। ये जो फिजिकल बटन है Apple इनको रिमूव करने वाले हैं, इनकी जगह पे सॉलिड स्टेट बटन आने वाले हैं, जो कि एक फिजिकल बटन नहीं होगा, बट जब आप प्रेस करोगे तो आपको ऐसे लगेगा कि आप रियल बटन को प्रेस कर रहे हो। और सारे यूजर्स का एक्सपीरियंस बेटर करने के लिए Apple दो एक्स्ट्रा टैप्टिक इंजन जो है वो डालने वाला है वॉल्यूम बटन और पावर बटन के अंदर, ताकि आपको बेटर एक्सपीरियंस मिले जब आप यूज करो, आपको ऐसा ना लगे कि ये फिजिकल बटन नहीं है। और इसका सबसे बड़ा फायदा यह है कि पानी जाने की कम जगह होगी, और दूसरा ये है कि जो ये बटन खराब होने के चांसेस है वो काफी ज्यादा कम हो जाएंगे। और लास्ट में अगर बात करें तो होगा यूएसबी सी, और वो भी हाई स्पीड वाला यूएसबी सी पोर्ट हमें देखने को मिल जाएगा iPhone 15 pro series के अंदर, जहां पे ट्रांसफर स्पीड जो है वो 10 गीगाबिट पर सेकंड की मिल सकती है। और अगर लीकर्स की माने तो थंडरबोल्ट 3 का सपोर्ट भी हमें यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो let's see क्या होता है, सितंबर के अंदर ही पता चलेगा। बट 15 प्रो सीरीज के साथ एक पंगा है कि इनके जो प्राइसेस हैं वो 10 से 20% बढ़ने वाले हैं। अगर यूएस की बात करूं तो हंड्रेड डॉलर्स मिनिमम हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इंडिया की बात करें तो 10 से बीस हजार रुपए जो आईफोन के प्रो सीरीज वाले मॉडल होंगे वो एक्सपेंसिव होने वाले हैं। आईफोन्स के बाद जितनी भी चीजें हैं यहाँ पे आपको स्पेक बम्प्स ही ज्यादातर मिलने वाले हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं Apple वॉचेस की। आपको पता है Apple हर साल एक नई सीरीज लॉन्च करता है, तो इस साल भी Apple सीरीज 9 हमें देखने को मिलेगी, जहां पे कोई भी डिजाइन चेंज नहीं होगा, सिर्फ एक नया प्रोसेसर हमें मिल सकता है और उसके अलावा एक या दो हमें हेल्थ सेंसर्स मिल सकते हैं। दो चीजों के र्यूमर्स काफी ज्यादा आ रहे हैं, एक तो ग्लूकोज मॉनिटरिंग और दूसरा है ब्लड प्रेशर। तो ये दो सेंसर्स जो है Apple डाल सकता है Apple watch series 9 के अंदर। एस सी थ्री वगैरह इस बार नहीं आने वाली है। अगर बात करें Apple वॉच अल्ट्रा की तो ये अभी लॉन्च हुई है और काफी ज्यादा सक्सेसफुल वॉच है। तो अभी जितने भी र्यूमर्स हैं, जितने भी लीकर्स हैं, सब शांत हैं। एक दो लीकर्स कह रहे हैं कि यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा जो Apple कर सकता है वो ये है कि एक डार्कर शेड दे सकता है, क्योंकि अभी काफी लाइट कलर है। तो यहाँ पे टाइटेनियम के अंदर हमें एक डार्कर शेड मिल सकती है। और उसके अलावा अगर आती है Apple वॉच अल्ट्रा, वैसे ये चांसेस नहीं है, अगले साल इसके नए वर्जन के आने के चांसेस हैं। इस साल अगर ये आएगी, ज्यादा से ज्यादा एक नया प्रोसेसर होगा, एक दो हेल्थ सेंसर्स हमें ज्यादा मिल जाएंगे और एक डार्कर शेड, बट इसके चांसेस बहुत ही कम है, बहुत ही स्लिम चांसेस हैं। तो Apple वॉच में सिर्फ सीरीज 9 आएगी और वो भी नए प्रोसेसर के साथ। तो अगर आपके पास सीरीज 6, सीरीज 7 है तो आपको upgrade करने की कोई जरूरत नहीं है, मैं अभी ही बता रहा हूं। इसके बाद बढ़ते हैं आगे, एयरपॉड्स के ऊपर आ जाते हैं। एयरपॉड्स प्रो 2 Apple ने अभी कुछ दिन पहले ही अक्टूबर में रिलीज किए हैं। इसके अलावा एयरपॉड्स 3 भी थोड़े दिन पहले ही आए हैं और रह जाते हैं यहाँ पे एयरपॉड्स मैक्स। अब ये जो है रिलीज हुए थे दिसंबर 2020 के अंदर, तो अभी काफी टाइम हो गया है Apple को इनको रिलीज किए हुए, बट इनका लेके कुछ भी ज्यादा र्यूमर्स नहीं है। एक दो चीजें जो यहाँ पे सुनने को आ रही हैं वो ये कि इनमें नए कलर्स आ सकते हैं। अभी 5 कलर मिलते हैं, शायद कुछ और नए कलर्स भी आए एयरपॉड मैक्स के अंदर। और उसके साथ ही शायद अगर इसका नया वर्जन आएगा, जिसके बहुत ही कम चांसेस हैं, वो ये है कि यहाँ पे एच टू चिप हमें मिल सकती है, जो कि अभी हमें मिलती है एयरपॉड्स प्रो 2 के अंदर, और उससे हमें बेटर नॉइस कैंसिलेशन मिलेगी और बेटर ट्रांसपेरेंसी मोड मिल जाएगा, जैसा अभी हमें देखने को मिलता है एयरपॉड्स प्रो 2 के अंदर। तो इसके अलावा कोई भी र्यूमर नहीं है। मेरे हिसाब से नया वर्जन नहीं आएगा क्योंकि ज्यादा लीक्स भी नहीं है, कोई बात भी नहीं कर रहा है। और दूसरी चीज ये है कि अब जाके ये जो एयरपॉड मैक्सेस हैं ज्यादा कॉमन होने लगे। अगर मैं यूएस कनाडा की भी बात करूं, अगर मैं यूरोप की भी बात करूं, क्योंकि अब इन पे डील्स आने लग गई हैं, सस्ते हो गए हैं, साढ़े तीन सौ चार सौ डॉलर के मिल जाते हैं डील्स के अंदर, तो अब ये ज्यादा दिखने लग गए हैं। तो I think Apple एक दो साल और वेट करेगा और उसके बाद शायद नया आए। बट अगर नया वर्जन आता है तो अच्छा ही होगा, बट अगर सिर्फ कलर्स ही रिलीज होंगे तो ये एक डिसअपॉइंटिंग चीज हो सकती है। अब तीन सबसे बड़े जो सेक्शन जहां पे Apple सबसे ज्यादा सेल करता है वो हमने कर लिया। अब बात करते हैं आईपैड्स की। तो आईपैड्स को लेकर भी कुछ ज्यादा बड़ा यहाँ पे नहीं होने वाला है, क्योंकि आईपैड मिनी भी थोड़े टाइम पहले ही आया है, आईपैड एयर भी और आईपैड जो रेगुलर आता है वो अभी अभी ही कुछ टाइम पहले Apple ने रिलीज किया है। यहाँ पे आईपैड प्रो आ सकता है, बट यहाँ पे सिर्फ स्पेसिफिकेशन आपको नई मिल जाएंगी, जैसे कि एक नया M2 processor हमें देखने को मिल सकता है और उसके साथ ही जो रूमर्ड है काफी टाइम से वायरलेस चार्जिंग हमें आईपैड प्रो के अंदर देखने को मिल सकती है। और एक चीज जो काफी टाइम से हम लोग सुन रहे हैं कि 14.1 इंचेस या 16 इंचेस वाला आईपैड प्रो भी आ सकता है। इतने बड़े आईपैड का करना क्या I don't know, but rumours आ रहे हैं तो मुझे लगा आपको बता देना चाहिए। इसके अलावा जितने भी आईपैड्स हैं Apple इनको टच नहीं करने वाला है। तो अगर आप आईपैड लेने का सोच रहे हो तो एक राइट टाइम है। और इसके बाद बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं मैकबुक्स की। सॉरी इंटरप्शन के लिए, बट ये जो पार्ट है ये मैं बाद में शूट कर रहा हूँ क्योंकि इससे पहले जो मैंने पार्ट शूट किया था वहां पे मैं macbook Pro के बारे में बात कर रहा था, बट जिस दिन मैंने ये वीडियो स्केड्यूल करी रिलीज करने के लिए उसी दिन macbook Pro जो है वो रिलीज हो गए, तो इसलिए ये वाला पार्ट जो है मैं आपको बताने के लिए एडिट कर रहा हूँ। इसके बाद मैंने Mac Mini के बारे में भी बात की थी और वो भी रिलीज हो गया। और नए macbook Pro और नए Mac Mini के ऊपर मैंने डेडिकेटेड वीडियो बनाई है, नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में है लिंक। अब कंटिन्यू करते हैं वीडियो। मैकबुक एयर की बात करें तो मैकबुक एयर में जो M1 वाला मॉडल है उसको Apple डिसकंटिन्यू कर सकता है। उसकी जगह पे एक 15 इंच वाला मैकबुक एयर आने के काफी ज्यादा चांसेस है, काफी ज्यादा लीक्स है। यहाँ पे जो डिजाइन है वो एग्जैक्टली सेम रहने वाला है, M2 processor यहाँ पे होगा और यहाँ पे अब पहली बार मैकबुक एयर के अंदर हमें 15 इंच की स्क्रीन मिलेगी। तो जो लोग भी एक पतला सा मैकबुक चाहते हैं ट्रैवल के लिए और एक बड़ी स्क्रीन चाह रहे थे उनके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। और मैक प्रो जो है जो सबसे महंगा इनका सिस्टम रहता है वहां पे हमें upgrade देखने को फॉर श्योर मिल सकता है। अब कुछ लोग कह रहे हैं डिजाइन चेंज होगा, कुछ लोग कह रहे हैं डिजाइन सेम ही रहेगा, बट यहाँ पे जो प्रोसेसर वगैरह है वो हमें नया मिल सकता है। तो let's see क्या होता है। मैक प्रो लेने में I don't think so कि आप लोग भी इंटरेस्टेड हो, बहुत ही कम मेजोरिटी होगी जिनके पास मैक प्रो होगा और वो ये वीडियो देख रहे होंगे। तो मैक प्रो जो है हमारे लिए तो नहीं है, इसलिए मैं उसको साइड ही कर देता हूँ। आएगा भी तो इतना ज्यादा फर्क हम लोगों को नहीं पड़ सकता। और यहाँ पे आई मैक जो है 24 इंच वाला, कुछ कुछ रूमर्स कह रहे हैं कि इसको upgrade मिल सकता है M2 chip का, क्योंकि अभी जो आ रहा है यहाँ पे M1 chip हमें मिलती है और काफी अच्छा ये एक डेस्कटॉप है, बट काफी लोगों को upgrade चाहिए। अब बोल रहे हैं कि 2 साल हो गए हैं इसको रिलीज हुए हुए, तो शायद Apple को नई चिप दे देनी चाहिए। तो let's see क्या होता है। और यही है सारा कुछ, बट इसके अलावा एक नया प्रोडक्ट भी है जिसके ऊपर Apple काम कर रहा है। और इस बार जो जून के अंदर डब्ल्यू डब्ल्यू डी सी होता है जहां पे हमें iOS 17 मिलने वाला है, अगर लीकर्स की माने तो Apple इस बार iOS 17 के अंदर ज्यादा कुछ नहीं देने वाला है, बस उसको स्टेबल करने वाला है, क्योंकि Apple का जो ज्यादा फोकस है वो है इनके ए आर we are वाले हेडसेट के ऊपर। और इसका जो ऑपरेटिंग सिस्टम होगा उसका नाम अभी जो कोडवर्ड चल रहा है वो है टेन आर ओ एस, जो कि रहेगा ये मिक्स्ड रियलिटी वाले हेडसेट के लिए। तो सारा फोकस जो है जितने भी इंजीनियर्स हैं Apple ने उनको काम पे लगाया हुआ है इस एक्स आर ओ एस के लिए, इसलिए iOS 17 में हमें ज्यादा फीचर्स नहीं मिलने वाले। मोस्ट प्रॉब्ली ये जो नया हेडसेट है ये Apple अनाउंस कर देगा अपने स्प्रिंग इवेंट में मार्च के अंदर, और फॉल के अंदर सितंबर या अक्टूबर के अंदर ये मिलने लग जाएगा। इसका जो प्राइस है वो तीन हज़ार डॉलर होने वाला है। और अगर इंडिया की बात करें तो तीन से चार लाख रुपए का ये मिलेगा। तो ऑब्वियसली एक लग्जरी प्रोडक्ट है, हर किसी के लिए नहीं है, बिल्कुल नई चीज है। यहाँ पे ए आर और वी आर का मिक्सचर होने वाला है, जिसको मिक्स्ड रियलिटी बोल देते हैं। और यहाँ पे हमें फोर के स्क्रीन मिलने वाली हैं आपके देखने के लिए, क्योंकि अंदर यहाँ पे एक स्क्रीन रहेगी। कार्बन फाइबर यहाँ पे Apple यूज करने वाला है, ग्लास यूज करने वाला है, तो काफी तगड़े मटेरियल Apple यहाँ पे यूज कर रहा है। और Apple ने अपना सारा जो एनर्जी है वो डाली हुई है ये वाले हेडसेट्स के ऊपर, क्योंकि इसको लेकर वो लोग काफी ज्यादा एक्साइटेड है। और एक नई प्रोडक्ट कैटेगरी है जिसमें Apple एंटर करने जा रहा है। अभी तक जितने भी हेडसेट्स आते हैं वो इतने कुछ खास नहीं है। अभी मैं सी ई एस से आया हूँ, वहाँ पे मैंने प्ले स्टेशन का वी आर टू भी देखा है, अच्छा है बट इतना अच्छा नहीं है। बट Apple से हमें काफ़ी ज़्यादा उम्मीद है, तो लेट्स सी क्या होता है। एक नया प्रोडक्ट आने वाला है, तो तीन हज़ार डॉलर को सुन के काफ़ी ज़्यादा डर लग रहा है, बट वीडियो बनाने के लिए ले लेंगे, उसके बाद वापस कर देंगे, यही हो सकता है। बट अगर बहुत ही अच्छी चीज़ हुई तो रख भी लेंगे। लेट्स सी क्या होता है। और जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं तो मेरे हिसाब से तो एक अच्छा ईयर होने वाला है। मैं अपनी पॉकेट को लेके काफ़ी खुश हूँ, क्योंकि क्योंकि इस बार ज़्यादा खर्चा नहीं होगा, सिर्फ आईफोन ही लेने पड़ेंगे, ज़्यादा कुछ यहाँ पे नया नहीं आने वाला है। तो अब आप बताओ आपको कौन से प्रोडक्ट का है सबसे ज़्यादा इंतजार। मेरा तो रहेगा iphone 15 सीरीज। आप कमेंट करो और मुझे बताओ। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।